हेलो जय हिंद फ्रेंड्स, आज हम Chamba District से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं उन्हें डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा, क्योंकि वीडियो के लास्ट में हम आपसे क्वेश्चन पूछेंगे जिसका आंसर आपने हमें कमेंट बॉक्स में बताना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, चंबा जिले का कुल क्षेत्रफल कितना है? पाँच हज़ार सात सौ उनतालीस किलोमीटर, छः हज़ार चार सौ चार किलोमीटर, छः हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस किलोमीटर या पाँच हज़ार पाँच सौ चार किलोमीटर। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी छः हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंबा जिले का जनसंख्या घनत्व कितना है? अस्सी, दो सौ तिरसठ, तीन सौ आठ या चार सौ सात। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए अस्सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंबा जिले में कितनी विधानसभा सीटें हैं? चार, पाँच, आठ या दस। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी पाँच। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंबा रियासत की स्थापना किसने की थी? साहिल वर्मन ने, लक्ष्मण वर्मन ने, अजय वर्मन ने या राजा मारू ने? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी राजा मारू ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंबा का प्रथम राजा कौन था जिसने अपने नाम के साथ वर्मन उपनाम जोड़ा था? साहिल वर्मन, युगाकर वर्मन, आदित्य वर्मन या लक्ष्मण वर्मन? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number C Aditya Varman. Next question है, चंबा के किस राजा के समय राज्य में हैजा बीमारी फैल गई थी? मेरू वर्मन के समय, लक्ष्मी वर्मन के समय, मुसान वर्मन के समय या ललित वर्मन के समय? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number B Lakshmi Varman के समय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भरमौर के मणिमहेश मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? साहिल वर्मन ने, आदित्य वर्मन ने, मेरू वर्मन ने या गणेश वर्मन ने? दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी मेरू वर्मन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंबा के किस राजा ने अपनी मृत्यु के बाद रानी के सती न होने के आदेश छोड़े थे? साहिल वर्मन ने, मेरू वर्मन ने, उमेद सिंह ने या प्रताप सिंह ने? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number C Umaid Singh ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंबा का कौन सा राजा अकबर का समकालीन था? ललित वर्मन, प्रताप सिंह वर्मन, युगाकर वर्मन या अजय वर्मन? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number B Pratap Singh Varman. Next question है, चंबा के किस राजा को उसकी दयालु और दानवीरता होने के कारण उसे बालीकरण कहकर पुकारते थे? प्रताप सिंह वर्मन, पृथ्वी सिंह वर्मन, भूरी सिंह या बलभद्र सिंह? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number D Balbhadra Singh. Next question है, चंबा शहर की स्थापना किसने की थी? मेरू वर्मन ने, आदित्य वर्मन ने, साहिल वर्मन ने या युगाकर वर्मन ने? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number C Sahil Varman ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1908 में भूरी सिंह संग्रहालय की स्थापना किसने करवाई थी? श्याम सिंह ने, भूरी सिंह ने, राम सिंह ने या उदय सिंह ने? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number B Bhuri Singh ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंबा में चित्रकला का उदय किसके समय में शुरू हुआ? साहिल वर्मन, भूरी सिंह, राज सिंह या उदय सिंह? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number D Uday Singh के समय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, योगी चरपतनाथ किसके गुरु थे? मेरू वर्मन के, साहिल वर्मन के, अजय वर्मन के या लक्ष्मण वर्मन के? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number B Sahil Varman. Next question है, सुप्रसिद्ध कमला नेहरू पार्क चंबा जिले के किस स्थान पर है? हरदासपुरा, बनीखेत, डलहौजी या भरमौर? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number C Dalhousie. Next question है, चंबा आने वाला प्रथम यूरोपियन कौन था? विग्ने, विलियम मूरक्राफ्ट, हेनरी या लॉर्ड नेपियर? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number A Vigne. Next question है, चंबा जिले में पहला डाकघर कब खोला गया था? 1860 में, अठारह में, अठारह में या 1870 में? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी अठारह में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंबा जिले में श्याम सिंह अस्पताल कब खोला गया था? अठारह में, अठारह में, अठारह में या अठारह में? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी अठारह में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंबा जिले में प्रथम जल विद्युत परियोजना का निर्माण कब किया गया था? 1905 में, 1910 में, 1915 में या 1920 में? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी 1910 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंबा सेवक संघ की स्थापना कब हुई थी? 1925 में, 1928 में, 1930 में या 1936 में? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी 1936 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तिब्बतियों के आक्रमण के समय चंबा का राजा कौन था? साहिल वर्मन, मेरू वर्मन, लक्ष्मी वर्मन या अजय वर्मन? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number C Lakshmi Varman. Next question है, चंबा के किस राजा ने राजधानी ब्रह्मपुर से स्थानांतरित कर चंबा लाई थी? साहिल वर्मन, मेरू वर्मन, उदय वर्मन या लक्ष्मण वर्मन? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number A Sahil Varman. Brahmapur Bharmour का प्राचीन नाम था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंबा के किस राजा ने कुल्लू के राजा दंतेश्वर पाल को लड़ाई में मार गिराया था? साहिल वर्मन ने, मेरू वर्मन ने, युगाकर वर्मन ने या प्रताप वर्मन ने? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी मेरू वर्मन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लॉर्ड कार्जन प्रथम बार चंबा कब आए थे? अठारह सौ तिरानवे में, अठारह सौ पचानवे में, अठारह सौ अट्ठानवे में या उन्नीस सौ में? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी उन्नीस सौ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चकली किस रियासत का प्रसिद्ध सिक्का था? चंबा, कांगड़ा, कुल्लू या सिरमौर? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number A Chamba. Next question है, राजा भूरी सिंह किस वर्ष गद्दी संभाली थी? 1901, 1904, 1905 या 1908? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी 1904 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लॉर्ड मेयो किस वर्ष सर्वप्रथम चंबा आए थे? 1870 में, 1871 में, अठारह सौ बहत्तर में या अठारह सौ पचहत्तर में? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी अठारह सौ इकहत्तर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंबा रियासत का अंतिम राजा कौन था? भूरी सिंह, लक्ष्मण सिंह, राम सिंह या प्रताप सिंह? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number B Lakshman Singh. Next question है, चंबा शहर में पानी की आपूर्ति के लिए किस रानी ने अपना बलिदान दिया था? नैना देवी ने, चंपावती ने, त्रिभुवन देवी ने या रेखा देवी ने? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number A Naina Devi ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंबा जिले में सुई मेला कब मनाया जाता है? जनवरी में, फरवरी में, मार्च में या, या अप्रैल में? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी अप्रैल में। आपने दोस्तों ये याद रखना है, चंबा का सुई मेला सिर्फ केवल बच्चों और महिलाओं के द्वारा मनाया जाता है। यह कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरिराय मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? लक्ष्मण वर्मन ने, साहिल वर्मन ने, भूरी सिंह ने या राम सिंह ने? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number A Lakshman Varman ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंबा कलम का विकास किसके समय में हुआ था? प्रताप सिंह, राज सिंह, राम सिंह या उमेद सिंह? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी राजा राज सिंह के समय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंबा रंग महल का निर्माण किसने करवाया था? मेरू वर्मन ने, साहिल वर्मन ने, उमेद सिंह ने या राज सिंह ने? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number C Umaid Singh ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंबा पेंटिंग पुस्तक किसने लिखी थी? वी सी ओरी ने, देवराज शर्मा ने, ई जे बक ने या सुनील नैयर ने? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number A V C Ori ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खजियार झील की समुद्र तल से ऊंचाई कितनी है? 1950 मीटर, उन्नीस सौ इक्यावन मीटर, 1955 मीटर या 1960 मीटर? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ इक्यावन मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंबा को पांगी से जोड़ने वाला दरा कौन सा है? छोबिया दरा, बसोधन दरा, साच दरा या पदरी दरा? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी साच दरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंबा जिले की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? मणिमहेश, पीर पंजाल, गौरी देवी या नरसिंह टिब्बा? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number B Pir Panjal. Next question है, पीर पंजाल चोटी की ऊंचाई कितनी है? चौंसठ सौ मीटर, इकसठ सौ मीटर, पाँच हज़ार नौ सौ बहत्तर मीटर या पाँच हज़ार नौ सौ बतालीस मीटर? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी पाँच हज़ार नौ सौ बहत्तर मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंबा के किस राजा ने औरंगजेब के उस आदेश को ठुकरा दिया ठुकरा दिया था जिसमें उसने अपने राज्य में स्थित सभी हिंदू मंदिरों को ध्वस्त करने का आदेश दिया था? राजा जगत सिंह, उदय सिंह, चतर सिंह या पृथ्वी सिंह? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी राजा चतर सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपनी पुत्री चंपावती के नाम पर किसने चंबा शहर का नाम रखा था? साहिल वर्मन ने, मेरू वर्मन ने, लक्ष्मण वर्मन ने या प्रताप वर्मन ने? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number A Sahil Varman ने। तो दोस्तों अब हम आपसे कुछ क्वेश्चन पूछ लेते हैं जिसका आंसर आपने हमें कमेंट बॉक्स में बताना है।
फर्स्ट क्वेश्चन है, चंबा सेवक संघ की स्थापना कब हुई थी? 1925 में, 1928 में, 1930 में या 1936 में? इसका आंसर आपने हमें कमेंट बॉक्स में बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंबा जिले में कितनी विधानसभा सीटें हैं? पाँच, चार, तीन या दो? नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूरी सिंह संग्रहालय की स्थापना कब की गई थी? 1906 में, 1908 में, 1910 में या 1912 में? इसका आंसर भी आपने हमें कमेंट बॉक्स में बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंबा जिले में सुई मेला किस महीने में लगता है? जनवरी में, फरवरी में, मार्च में या अप्रैल में? इसका आंसर भी आपने हमें कमेंट बॉक्स में बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंबा रियासत का अंतिम राजा कौन था? लक्ष्मण वर्मन, भूरी सिंह, राम सिंह या राज सिंह? इसका आंसर भी आपने हमें कमेंट बॉक्स में बताना है। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। अंत में मैं दो लाइनें कहना चाहता हूँ। हवा में ताश का महल नहीं बनता, हवा में ताश का महल नहीं बनता, रोने से बिगड़ा मुकद्दर नहीं बनता। दुनिया जीतने का हौसला रख ए दोस्त, दुनिया जीतने का हौसला रख ए दोस्त, एक जीत से कोई सिकंदर नहीं बनता, एक जीत से कोई सिकंदर नहीं मिल, नहीं बनता। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।